नमस्ते दोस्तों, 7th Sense YouTube channel में मैं Vikas Bopinwar आप सभी ट्रेडर्स लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं। आज के इस वीडियो में हम टॉपिक 30 के ज़रिए round top reversal chart pattern को देखने जा रहे हैं दोस्तों। तो इसके पहले हमने रिवर्सल चार्ट पैटर्न में head and shoulder, inverted head and shoulder, double top M pattern, double bottom W pattern और उसके बाद हमने देखा है राउंड बॉटम पैटर्न और यहाँ पे हम देखेंगे Round Top Pattern को। तो चलिए आइए दोस्तों आज के इस शानदार सेशन को स्टार्ट कर देते हैं। देखिएगा यहाँ पे ये राउंड टॉप, ये जो देखिए इसका ऊपरी भाग जैसे है राउंड के जैसा है, ठीक है, तो इसीलिए इसको Round Top Pattern बोलते हैं या फिर इन्वर्टेड सॉसर भी बोल सकते हैं, जो हम चाय पीने के लिए सॉसर यूज़ करते हैं। तो ये उल्टा सॉसर के जैसा भी दिख रहा है आपको, या फिर इसे सैड पैटर्न भी बोल सकते हैं ना, सैड मूड हो गया तो भी हमारा ऐसा चेहरा बन जाता है, तो ऐसा मुंह बन जाता है, तो ये सैड पैटर्न भी हो जाएगा या फिर रेनबो पैटर्न, ठीक है। तो आपको जो भी नाम अच्छा लगे उसके सहारे आपने इस पैटर्न को याद रखना है। नाम कोई भी हो दोस्तों, लेकिन पैटर्न वही रहेगा, ठीक है। तो पैटर्न को याद रखने के लिए एक सही नाम आपके लिए चुन लीजिएगा, रेनबो पैटर्न, सैड पैटर्न, ठीक है। ये स्माइल के उल्टा दिख रहा है ना, तो इसके लिए इसको सैड पैटर्न बोला है, इन्वर्टेड सॉसर राउंड टॉप, ठीक है। तो चलिए इससे रिलेटेड जो भी बातें हैं सारे पॉइंट्स को यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो देखिएगा जो पैटर्न बोलता है वही समझ के उस पैटर्न को आपने आइडेंटिफाई करना है, ठीक है। तो अब देखिए पैटर्न क्या बोलता है, जब मार्केट तेजी से बढ़ रहा होता है दोस्तों, ठीक है, जब मार्केट तेजी से बढ़ रहा होता है फिर उसके बढ़ने में एक धीमी गति आ जाती है दोस्तों, धीरे धीरे बढ़ने लगता है, फिर धीरे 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 बढ़ के इस पॉइंट के आ-, आने तक वो बाद में धीरे धीरे उतरने लगते हैं शेयर्स के दाम, जैसे धीरे धीरे उतर जाते हैं। और फिर यहाँ पे एक पॉइंट आता है नेकलाइन वाला, ये पॉइंट जो है, तो उसको जब ये क्रॉस करता है तो यहाँ से धाड़ करके मार्केट गिर जाता है दोस्तों, है ना, शेयर्स के दाम एकदम से घटने लगते हैं। तो जब ये इस तरीके से पैटर्न बन जाता है तो यहाँ पे आप देखिएगा ये एक राउंड टॉप यहाँ पे बन चुका है, है ना। ये राउंड टॉप जैसा आपको ये पैटर्न है, आपको आइडेंटिफाई करना है दोस्तों। जो भी चार्ट आप देख रहे होंगे, कैंडलस्टिक पैटर्न देख रहे होंगे, तो उसमें ये इसको आपने आइडेंटिफाई करना है। इसको अगर आपने आइडेंटिफाई कर लिया तो आपकी निकल पड़ी दोस्तों। इसमें देखिए एक इसका आधा साइड जो होता है राउंड बॉटम का, ये बुलिश साइड होता है, धीरे धीरे बढ़ने वाला होता है। फिर एक यहाँ पे हाईएस्ट पॉइंट आ जाएगा, उसके बाद में इसका बियरिश साइड तैयार हो जाएगा दोस्तों, धीरे धीरे मार्केट गिरने लगेगा। और यहाँ पे जो बियरिश साइड है, अ, और बुलिश साइड है इस राउंड टॉप की, उसके यहाँ लोवेस्ट पॉइंट में आपने एक लाइन बना देनी है, इमेजिनरी लाइन। तो ये लाइन जो है नेक लाइन, इसको आप पकड़ के चलिएगा।
जब तक ये बियरिश साइड इसको क्रॉस नहीं कर जाती, इस पॉइंट को ब्रेक नहीं कर जाती, तब तक ये Round Top Pattern नहीं होगा दोस्तों। जब ये इस पॉइंट को ब्रेक करेगी तभी ये Round Top Pattern बनेगा, ठीक है। तभी आपने इस पे विश्वास करना है, तभी बोलना है कि ये Round Top Pattern बन चुका है। अब यहाँ से मार्केट में गिरावट आएगी, डाउन ट्रेंड होगा, तेजी से मार्केट गिरेगा। अब कहाँ तक गिरेगा, इसका टारगेट क्या होगा दोस्तों? तो देखिएगा ये इसका हाईएस्ट पॉइंट है, यहाँ से लेके नेक लाइन तक वाला जितना फासला होगा उतना ही फासले तक ये गिर जाएगा मार्केट यहाँ से, ठीक है। तो मान लीजिएगा ये हाईएस्ट पॉइंट एक सौ पच्चीस रुपये पे है और ये नेक लाइन सौ रुपये पे है, तो इसके बीच में फासला जो है पच्चीस रुपये का। तो यहाँ पे आने के बाद मार्केट भी कितने रुपए से गिरेगा, पच्चीस रुपये से गिरेगा दोस्तों। यहाँ पे आपका सेवेंटी फाइव रुपीज़ आएगा, पच्चीस रुपये से गिरेगा। तो देखिए यहाँ पे सौ रुपये में जो शेयर्स था वो आगे जाके आपको पचहत्तर में होने वाला है। तो आपने यहाँ पे शॉर्ट पोजीशन लेनी है दोस्तों, ना कि लॉन्ग पोजीशन। शॉर्ट पोजीशन मतलब उल्टा करना है, पहले यहाँ पे शेयर्स को बेच दीजिएगा और बाद में यहाँ टारगेट पे जाने के बाद में आपने उसे खरीद लेना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप शेयर्स को बेच देते हो सौ रुपये में और यहाँ पे आने के बाद शेयर्स को खरीद लेते हो पचहत्तर रुपये में, यानी आपका ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का मुनाफा हो जाएगा एक शेयर के पीछे। और अगर ऐसे आपके पास वन थाउजेंड शेयर है तो पच्चीस हज़ार रुपये का आपका मुनाफा हो जाएगा दोस्तों। ये पैटर्न को आपने पहचान लेना है और शॉर्ट पोजीशन, शॉर्ट एंट्री लेके, शॉर्ट एंट्री मतलब पहले बेचो बाद में खरीदो, ठीक है। उल्टा व्यवहार हो रहा है यहाँ पे, इसलिए इसको शॉर्ट पोजीशन बोलते हैं। तो जितना शेयर आप यहाँ पे सेल कर रहे हो उतना ही शेयर आपने यहाँ पे खरीद लेना है, तो ये पूरा नील होके आपका मुनाफा यहाँ प्रॉफिट बन जाएगा। ये आपका टारगेट रहेगा दोस्तों, ठीक है। इसके आगे तक रिस्क नहीं लेना है, जो पैटर्न बोल रहा है उसी को फॉलो करना है दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ ग्रीडी वगैरह नहीं बनना है आपने, तो एकदम काम पेशेंस रखने हैं, जितना पैटर्न बोलता है उतना ही करना है, उसके विपरीत आप करोगे तो वो रिस्क हो जाएगा, ठीक है। तो ये इसके साथ में चलोगे तो आप मुनाफा बना लोगे दोस्तों। और ये जो इसका आखिरी का जो ये पिक होता है, ये छोटा वाला, ये आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा दोस्तों, ये आपको रिस्क के बचाएगा, ठीक है। रिवार्ड एंड रिस्क का रेशो मेंटेन करेगा स्टॉप लॉस लगा के, ठीक है। तो आपको ये पैटर्न से रिलेटेड सारी चीज़ें पता हो गई है, ऐसे समझ के हम एक छोटा सा रिवीजन लगा देते हैं इसको और फिर देखते हैं। देखिए यहाँ पे इसको हमने बोला Round Top Pattern, इसको सैड मूड है तो सैड पैटर्न भी बोल सकते हैं, इसको इन्वर्टेड सॉसर के उल्टा है तो ये इन्वर्टेड सॉसर हो जाएगा, और रेनबो की तरह है तो रेनबो पैटर्न भी बोल सकते हो, है ना। तो यहाँ पे ये सैड है मतलब मार्केट गिरने वाला है, उसके पहले का हमने कहा स्माइल था, स्माइल था मतलब वो चढ़ने वाला था, है ना। तो ये उतरने रिवर्सल पैटर्न है, यहाँ पे ये चढ़ रहा था, अब आखिरी में ये उतर रहा है, तो ये रिवर्सल पैटर्न का एग्जाम्पल है Round Top Pattern. तो इसमें हमने ये इसका बुलिश साइड, बियरिश साइड और इसका ये लो हाईएस्ट पॉइंट है वो नेक लाइन्स निकाल लेना है, उतना जो फासला होगा उतने ही फासले से ये मार्केट गिरने वाला है। तो यहाँ पे आपने शॉर्ट पोजीशन लेके पहले शेयर्स को बेचे, बाद में खरीदी करके अपना प्रॉफिट बुक करना है दोस्तों। और ये पैटर्न पंद्रह मिनट में भी बन सकता है, एक घंटे के चार्ट में भी बन सकता है, एक दिन में, एक वीक में, एक ईयर्स में भी ये बन सकता है दोस्तों। सिर्फ आपको उसे देखना है, ढूंढना है, ठीक है। ये कभी लॉन्ग होता है तो इसलिए ज़्यादा करके ये वीक में या फिर मंथ में आपको दिखाई देता है। और अगर आपके दिखाई पड़े ये, आप इसे पहचान ले तो आपकी ज़रूर निकल पड़ेगी दोस्तों, आप ज़रूर मुनाफा बना लोगे, प्रॉफिट बना लोगे दोस्तों, ठीक है। तो ये वीडियो आपको पूरा समझ में आ चुका होगा दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो में हम इन सारे रिवर्सल चार्ट पैटर्न को रिवाइज करेंगे और आशा करता हूँ आपको ये वीडियो काफ़ी अच्छा लगा होगा, मज़ा आया होगा दोस्तों। और अगर ऐसा हुआ है तो इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करना है दोस्तों। और हाँ, उन ट्रेडर्स लोगों से मेरी दिल से दरखास्त है, गुजारिश है, जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और उसके बाद आने वाले बेल आइकॉन को ज़रूर क्लिक करिएगा दोस्तों। इस बेल आइकॉन को क्लिक करने की वजह से आपको नोटिफिकेशन आएगा और आपका कोई भी वीडियो मिस नहीं होगा दोस्तों। पूरा पूरा ज्ञान आपको यहाँ पे मिलेगा, आप भविष्य में एक अच्छे ट्रेडर्स बनो जाओगे दोस्तों, ठीक है। तो फिर मिलते हैं एक और बेहतरीन वीडियो के साथ में, तब तक के लिए थैंक यू.